दोस्तों नमस्कार। राजनीति में चर्चाएं चलती हैं, राजनीति में अफवाहें उड़ती हैं, राजनीति के अंदर कयास लगाए जाते हैं, लेकिन उन सब के पीछे अगर किसी प्रकार की तथ्यात्मक बात भी सामने आ जाए तो फिर लोग विचार करते हैं। मैं आपसे सारी बात का जिक्र आज इसलिए कर रहा हूं कि हरियाणा प्रदेश के कद्दावर नेता हैं, पलवल के पूर्व विधायक हैं, पूर्व मंत्री हैं, कई बार विधायक रहे हैं करण सिंह दलाल। जब किरण चौधरी कांग्रेस छोड़कर भारतीय जनता पार्टी में जा रही थी तो उन्हीं दिनों एक अफवाह चली, बड़ी तेज चर्चा चली कि अकेली किरण चौधरी नहीं और भी लोग जा सकते हैं। बात यह भी चली कि किरण चौधरी के साथ भी जा सकते हैं और किरण चौधरी के बाद भी जा सकते हैं। किरण चौधरी अपनी बेटी के साथ चली गई, उन्होंने कांग्रेस छोड़ करके भारतीय जनता पार्टी का दामन थाम लिया। अब उस पर चर्चा करने की ज़्यादा जरूरत है नहीं। चर्चा यह भी चली थी कि कुलदीप शर्मा जा सकते हैं, तो कुलदीप शर्मा से तो एक तरह से कॉल वचन भरवा लिया, कॉल भरना कहते हैं लोकल लैंग्वेज के अंदर, देहाती भाषा में जाएं तो कहते हैं कॉल कर लिया, यानी कि वचन कर लिया, और वचन भरवा लिया भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने कुलदीप शर्मा से कि भाई पंडित जी तुम छोड़ोगे नहीं और मैं तुम्हें जाने भी नहीं दूंगा। एक और नाम चलता था दोस्तों करण सिंह दलाल का, कि क्या करण सिंह दलाल भी कांग्रेस छोड़ करके भारतीय जनता पार्टी में जा सकते हैं। अब आपको बताऊं तो करण सिंह दलाल की चर्चाएं केवल यूं ही नहीं थी। करण सिंह दलाल की चर्चाएं कुछ यूं चलती थी कि लोकसभा चुनाव में करण सिंह दलाल दावेदार थे, टिकट का उन्होंने आवेदन किया था। करण सिंह दलाल तैयारी भी कर रहे थे लंबे समय से, उनकी इच्छा भी थी, जिज्ञासा भी थी, मन भी था और चाहते भी थे कि उनको टिकट मिले और वो चुनाव लड़ें, लेकिन उनको लोकसभा का चुनाव का टिकट नहीं मिला। टिकट मिल गया महेंद्र प्रताप को, और करण सिंह दलाल टिकट ना मिलने की वजह से बहुत दिन तक नाराज रहे, कोप भवन में रहे, कभी पंचायत करते रहे, कभी कुछ हुआ, तमाम प्रकार की बातें चली। हुड्डा साहब से भी नाराज हुए, कांग्रेस के नेताओं पर भी नाराजगी व्यक्त की। जब किरण चौधरी ने कांग्रेस छोड़ी तो उस समय भी करण सिंह दलाल ने कहा कि मनाया जाना चाहिए था। ये भी कहा कि अगर कोई नेता जा रहा है तो उसको मनाया जाना चाहिए, रोका जाना चाहिए। ये उनके अपने विचार थे। लेकिन तभी से ये बातें चलनी शुरू हो गई कि करण सिंह दलाल को शायद कांग्रेस में अपना भविष्य उज्जवल नजर नहीं आता, इसलिए वो भी भारतीय जनता पार्टी में जा सकते हैं। टेलीफोनिक मेरी बात भी उनसे हुई थी और एक दो बार नहीं कई बार हुई, लेकिन हर बार करण सिंह दलाल कहते थे कि पार्टी छोड़ने का कोई मतलब ही नहीं है। लेकिन दोस्तों एक कहावत है कि हाथी के दांत खाने के और होते हैं और दिखाने के और होते हैं, और ये कहावत जो है राजनीतिज्ञों पर तो सटीक बैठती है।
राजनीतिज्ञों पर यह कहावत इतनी सटीक होती है कि आप ये मान लें कि रात को पत्थर की तरह, चट्टान की तरह मजबूत गठबंधन होने का दावा करने वाले गठबंधन के हमराही सुबह अलग हो जाते हैं। यानी कि उनकी जो चट्टान की तरह मजबूत होती हैं वो चट्टानें खिसक जाती हैं रात रात में ही। और ऐसे ही नेता जो दावा करते हैं कि मैं ये हो नहीं सकता, वो हो नहीं सकता, मैं कर नहीं सकता, वो सब कुछ उनका बदल जाता है, पता नहीं चलता पलक झपकते भी। इवन इतना ही नहीं, उनके जो बहुत नज़दीक नियरेस्ट डियरेस्ट लोग होते हैं उन तक भी भनक नहीं होती कि उनके आका करने क्या जा रहे हैं। खैर, करण सिंह दलाल ये कहते हैं कि मैं कांग्रेस क्यों छोड़ूंगा और भारतीय जनता पार्टी में क्यों जाऊंगा। लेकिन भारतीय जनता पार्टी के जो हमारे राजनीतिक सूत्र हैं वो बताते हैं कि अंदर खाने कहीं खिचड़ी तो पक रही है, कहीं कुछ चल तो रहा है, कहीं कुछ बात हो तो रही है, कहीं कुछ ऐसा चल तो रहा है कि जिसके अंदर, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी के लिए 2024 का विधानसभा चुनाव जरूरी है। जाट मतदाता और जाट नेता कुपित हैं, नाराज हैं भारतीय जनता पार्टी से, और जाट नेताओं को मनावन के दौर भारतीय जनता पार्टी की तरफ से चल रहे हैं। अपनी पार्टी में लाने के लिए उनको तरह तरह के आकर्षक ऑफर दिए जा रहे हैं। जब भी सौदा बेचना हो तो आकर्षक ऑफर दिए जाते हैं, या किसी को अपने साथ लाना हो तो भी आकर्षक ऑफर दिए जाते हैं। किरण चौधरी को भी कोई आकर्षक ऑफर दिया गया होगा। बीच में बात तो ये भी चली कि दुष्यंत चौटाला की पार्टी को भी अपने साथ जोड़ने की बात चल रही है, हालांकि दुष्यंत चौटाला ने स्पष्ट रूप से मना कर दिया। बात करण सिंह दलाल की मैं आपसे कर रहा था। करण सिंह दलाल ने यह कहा कि उनका कांग्रेस छोड़ने का कोई इरादा नहीं है। ये टेलीफोनिक बातचीत में बातचीत हुई, लेकिन एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर मैं उनका एक इंटरव्यू भी देख रहा था, उसके अंदर करण सिंह दलाल पूरी तरह डिनाई नहीं कर रहे कि नहीं ये सारी अफवाहें हैं, झूठ है, मैं ऐसा नहीं करने जा रहा। वो उस पर चुप रह जाते हैं। और अब दोस्तों, अब जो मैं आपसे कह रहा था कि जब चर्चाएं, अफवाहें, कयास ये सब चलते हैं, उठते हैं, और इनके पीछे अगर कोई ऑथेंटिक बात और जुड़ जाए तो फिर लगता है कहीं दाल में काला है, कहीं कुछ गड़बड़ है। मैं आपसे इसलिए जिक्र कर रहा हूं कि कल कांग्रेस के नेताओं की बैठक थी, कांग्रेस के नेताओं की कल एक महत्वपूर्ण बैठक थी, और उस बैठक के अंदर कांग्रेस का आला कमान मौजूद था। कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे उस बैठक में थे, उस बैठक के अंदर rahul gandhi थे, उस बैठक के अंदर केसी वेणुगोपाल थे, उस बैठक के अंदर हरियाणा कांग्रेस के प्रभारी दीपक बाबरिया थे, उस बैठक के अंदर हरियाणा के पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा थे, उस बैठक के अंदर हरियाणा प्रदेश कांग्रेस के अध्यक्ष चौधरी उदयभान भी थे, उस बैठक के अंदर कुमारी सैलजा भी थी और तमाम नाम थे। बयालीस नामों की सूची है, मैं आपको दिखा रहा हूं, आप देख सकते हैं, तमाम नाम उसके अंदर मौजूद थे।
लेकिन उस बैठक के अंदर बुलाया गया था करण सिंह दलाल को भी। करण सिंह दलाल भी उस बैठक के लिए आमंत्रित थे और इस लिस्ट में करण सिंह दलाल का नाम आप देख सकते हैं कि जिसके अंदर करण सिंह दलाल का नाम लिखा है, फॉर्मर मिनिस्टर हरियाणा। लेकिन करण सिंह दलाल उस बैठक में हिस्सा लेने के लिए नहीं गए। तीन लोग थे जो उस बैठक में नहीं गए, रणदीप सिंह सुरजेवाला, करण सिंह दलाल और रामकिशन गुजर। रणदीप सिंह सुरजेवाला के लिए तो कहा जा रहा है कि वो आउट ऑफ कंट्री हैं, देश में ही नहीं है, घूमने गए हुए हैं कहीं। करण सिंह दलाल तो कल पलवल में ही थे, कई सामाजिक कार्यक्रमों में भी उनको देखा गया। लेकिन कांग्रेस की इतनी महत्वपूर्ण बैठक जिसके अंदर की तमाम कांग्रेस का आला कमान मौजूद था, 2024 की रणनीति बनानी थी, 2024 के विधानसभा चुनाव में कांग्रेस 10 साल बाद कैसे वापसी करे, इस पर मंथन था। rahul gandhi अपने कांग्रेस के जो तमाम नेता थे, भूपेंद्र सिंह हुड्डा और तमाम जो नेता, उनको बता रहे थे। एक तरह से वो पाठशाला थी और उसके अंदर सबको बताया जाना था कि हरियाणा के अंदर सत्ता में कैसे आना है। rahul gandhi ने टिप्स भी दिए, rahul gandhi ने नसीहत भी दी, मल्लिकार्जुन खड़गे ने भी नसीहत दी कांग्रेस के नेताओं को, भारतीय जनता पार्टी के नेताओं की कहाँ कमियां हैं वो सब भी बताया। लेकिन इतनी महत्वपूर्ण बैठक में अगर करण सिंह दलाल नहीं जाते तो उसके पीछे कारण क्या है, उसके पीछे वजह क्या हो सकती है कि आखिर करण सिंह दलाल क्यों नहीं गए। इसलिए मैं आपसे कह रहा था कि राजनीति के अंदर मेरे भारतीय जनता पार्टी के सूत्र मुझे बता रहे थे कि कहीं कुछ चल तो रहा है, दाल में कुछ काला है, कहीं ना कहीं पक रहा है और सुगंध आ रही है उसकी दूर तक। राजनीति में रुचि रखने वाले लोग खासकर बताते हैं कि क्योंकि करण सिंह दलाल का जो स्वभाव है और खासकर उनका राजनीति करने का जो तरीका है वो बड़ा अग्रेसिव है। करण सिंह दलाल बहुत जल्दी रूस जाते हैं, मान भी जाते हैं। करण सिंह दलाल अपनी बात को जोर से कहते भी हैं, अपनी बात को ऑथेंटिक तरीके से करते भी हैं, और जो उनमें गुस्सा है वो उनमें कूट कूट कर भरा है। गलत को गलत और सही को सही कहने की बात अगर मैं उनकी मान लूं तो ये भी उनके अंदर एक फन है कि उसको भी कह देते हैं और सार्वजनिक रूप से भी कह देते हैं। लेकिन बड़ी बात यह है कि इस मुद्दे पर क्या कुछ करण सिंह दलाल छुपा रहे हैं, क्या उनके मन में कुछ और चल रहा है। और आपको मैं एक बात और आपके साथ जोड़ दूं कि जो भारतीय जनता पार्टी के जो मेरे सूत्र बता रहे हैं वो ये कहते हैं कि ऊपर लेवल तक बात चल रही है, उसके अंदर करण सिंह दलाल की स्वीकृति है या नहीं, वो बात करण सिंह दलाल चला रहे हैं या नहीं चला रहे, क्या भारतीय जनता पार्टी केवल उनको ऑफर देने के लिए ये प्लान कर रही है या कुछ और भी है। ये सारी बातें भी है और ये सब समय के साथ सामने आएंगी।
मेरी जानकारी के अनुसार जो भारतीय जनता पार्टी के जो राजनीतिक सूत्र मुझे बता रहे थे, उनका कहना था कि करण सिंह दलाल को दो ऑफर किए गए हैं। जो ऑफर किए गए हैं वो हैं हथीन विधानसभा क्षेत्र और पृथला विधानसभा क्षेत्र। ये दोनों विधानसभा क्षेत्र ऐसे हैं जिसके अंदर की पलवल क्षेत्र के गांव बड़ी संख्या में हैं और दोनों जो रूरल बेस्ड विधानसभाएं हैं, हथीन के अंदर तो फिर भी एक कस्बा है, लेकिन पृथला के अंदर कोई कस्बा भी नहीं है, सारे गांव हैं, सारे गांव हैं। और भारतीय जनता पार्टी के लिए ये दोनों विधानसभा क्षेत्र अब की बार बड़ी चुनौती हैं। इन दोनों विधानसभा क्षेत्रों के अंदर लोकसभा चुनाव में कृष्णपाल गुर्जर जो कैंडिडेट थे भारतीय जनता पार्टी के, वो चुनाव भी हारे। करण सिंह दलाल के लिए ये दोनों सीटें मुफीद भी बनती हैं। हो सकता है कि भारतीय जनता पार्टी कोई ऐसा ऑफर उनके लिए तैयार कर रही हो। वैसे आपको क्या लगता है दोस्तों, करण सिंह दलाल की क्या चुप्पी है कहीं पर? आपको क्या लगता है कि करण सिंह दलाल आखिर क्यों कल की बैठक में नहीं गए होंगे? और आपको क्या लगता है कि क्या पलवल जिले की राजनीति में और हरियाणा की राजनीति के अंदर अभी आने वाले दिनों में कितने बड़े-बड़े और बदलाव होंगे? कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए देखते रहिए Desh Rojana का यूट्यूब चैनल। सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही Desh Rojana की खबरें सबसे पहले देखने के लिए प्रेस कीजिए बेल आइकन।